स्टूडेंट्स, आज हम दो छोटे-छोटे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। इसमें है centrosome as microtubule organising centres और दूसरा टॉपिक होगा Molecular Motors। Centrioles जो होते हैं ये बैरल शेप्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं और वो एनिमल सेल्स में और मोस्ट प्रोटिस्ट्स में ये पाए जाते हैं। Centrioles, they are found near the nucleus. They are surrounded by a structure called as centrosome. Surrounding the centrioles, there is a pericentriolar material. ये pericentriolar material है। Centrioles बैरल शेप्ड होते हैं, हमने बताया। बैरल शेप मतलब जैसे सिलिंड्रिकल और बीच में हालो होगा, हालो स्पेस होगा। तो ये जो पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल है ये जो है अपने अंदर रिंग शेप्ड स्ट्रक्चर्स रखता है और वो रिंग शेप्ड स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो ट्यूब्यूलिन होते हैं। आप इसके पहले जानते हैं कि माइक्रोट्यूब्यूल की, के पॉलीमराइजेशन में ट्यूब्यूलिन मॉलिक्यूल्स लगते हैं, ट्यूब्यूलिन ट्यूब्यूलिन लगते हैं और वो रिंग शेप्ड होता है और ट्यूब्यूलिन दो सब यूनिट्स का बना होता है, अल्फ़ा और बीटा, और वो मिल मिल के प्रोटोफिलामेंट्स बनाते हैं और protofilaments side by side arrange होते हैं और एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं, बैरल शेप्ड या सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं। तो देखिए ये पेयर ऑफ Centrioles है। ये जो Centrioles होते हैं ये ट्रिपलेट microtubules के बने होते हैं। ट्रिपलेट, देखिए ट्रिपलेट्स हैं, 1 2 3 1 2 3, तो 9 ट्रिपलेट्स Centrioles के फॉर्मेशन में लगते हैं, 9 ट्रिपलेट्स। और ये 9 ट्रिपलेट्स करके एक ये बन जाएगा और एक दूसरा सेंट्रियोल ये बन जाएगा और पेयर फॉर्म करते हैं। सेल डिवीजन से पहले जब इंटरफेज स्टेज आती है और सेल डिवीजन होने को होता है तो ये centrosome जो है वो अपने को डुप्लीकेट कर जाता है। तब एक पेयर से एक पेयर और सिंथेसाइज हो जाता है ताकि स्पिंडल फॉर्मेशन में दोनों एक अलग-अलग पोल्स पर माइग्रेट कर जाते हैं।
ये न्यूक्लियस है, ये centrosome है, ये साइटोप्लाज्म है इधर, और ये पेरीसेंट्रियोलर सेंट्रियोलर मटेरियल है। पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल ये माइक्रोट्यूब्यूल्स की असेंबली को न्यूक्लिएट करता है in animal cells, and thus pericentriolar material is also known as microtubule organizing centers. इसका मतलब ये कि माइक्रोट्यूब्यूल का ऑर्गेनाइजेशन, पॉलीमराइजेशन यूनिट्स का, ट्यूब्यूलिन सब यूनिट्स का पॉलीमराइजेशन यहाँ होता है और ये ट्यूब का फॉर्मेशन हो जाता है, बैरल शेप ट्यूब्स बन जाती हैं। और ये जो दोनों Centrioles होते हैं वो एक दूसरे के राइट एंगल पर होते हैं, एक ऐसे रहेगा तो दूसरा ऐसे रहेगा, दोनों एट राइट एंगल से एक दूसरे के रहते हैं। और ये जो है centrosome is responsible for the organization of microtubules during cell division. Centrosome भी जो है माइक्रोट्यूब्यूल्स के ऑर्गेनाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जब सेल डिवीजन में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ब्रेक करती है तो माइक्रोट्यूब्यूल का आ, ये फॉर्मेशन करते हैं और स्पिंडल फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। The centrosome of plants and fungi, they lack centrioles but still contain microtubule organizing center. Plant cells में और फंजाई में centrosome तो पाया जाता है लेकिन Centrioles नहीं होते हैं। तो सेंट्रियोल नहीं होगा तो माइक्रोट्यूब्यूल की असेंबली कैसे होगी? लेकिन फिर भी centrosome की ही वजह से स्पिंडल फॉर्मेशन होता है डिवीजन के समय। तो ये हमने देखा कि ये एक पेयर ऑफ Centrioles हैं, एक दूसरे के राइट एंगल पर होते हैं और ये centrosome में पाए जाएंगे। और centrosome जो है स्ट्रक्चर जो है सेंट्रियोल को सराउंड किए हुए, सेंट्रियोल को सराउंड करते हुए जो एरिया होती है न्यूक्लियस के पास, उसको हम कहते हैं centrosome. और इसमें जो है पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल होता है जो कि माइक्रोट्यूब्यूल ऑर्गेनाइजिंग सेंटर होते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि centrosome माइक्रोट्यूब्यूल के फॉर्मेशन में कैसे हेल्पफुल, कैसे फॉर्म करता है। दूसरा जो छोटा टॉपिक है, हम लोग अभी पढ़ते आए हैं actin filament, microtubule, intermediate filament, cyto cytoskeleton को हम लोगों ने खूब पढ़ा अभी।
तो सभी यूकैरियोटिक सेल्स में मटेरियल्स को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट होना है। In all eukaryotic cells materials must move from one place to another place in the cytoplasm. ये एक सेल है, सपोज करिए ये साइटोप्लाज्म है, तो मटेरियल्स जो हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस को साइटोप्लाज्म में सेल के with in the cell move होना चाहिए, क्योंकि अलग-अलग चीज़ों की ज़रूरत अलग-अलग जगहों पर है। तो मटेरियल्स कैसे मूव करेंगे? तो यूकैरियोटिक सेल्स में दो तरीके हैं मटेरियल्स को एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए। पहला तरीका होता है कि इस न्यूक्लियस से लगा हुआ जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के चैनल्स में, ये इसका चैनल है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के चैनल को मटेरियल्स यूज़ करें और ट्रांसपोर्ट हो एक जगह से दूसरी जगह। तो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो चैनल है एक तरह से सेल का इंट्रासेलुलर हाईवे का फंक्शन करता है। जैसे हाईवे पर बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मोटर्स रन करते हैं, चीज़ें जाती हैं बहुत सारी, उसी तरह से सेल के अंदर जो सिंथेसिस हो रही है और उन चीज़ों को एक जगह से, उन मटेरियल्स को एक जगह से दूसरी जगह सेल के अंदर ट्रांसपोर्ट होना है, तो उसके लिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के जो चैनल्स होते हैं, ये चैनल है, ये चैनल्स जो हैं वो हाईवे की तरह से यूज़ होते हैं और मटेरियल्स एक जगह से दूसरी जगह साइटोप्लाज्म में मूव करते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि कुछ Molecular Motors होते हैं और वो मटेरियल्स को एक जगह से दूसरी जगह को ले जाते हैं और उसमें उस मोटर्स को यूज़ होने के लिए या उसकी फंक्शनिंग के लिए चार चीज़ों की ज़रूरत होती। Four things are required to move materials from one place to another place in the cytoplasm of cells. Number one, vesicles और ऑर्गेनेल्स टू बी ट्रांसपोर्टेड। जिस वेसिकल को या जिस ऑर्गेनेल को एक जगह से दूसरी जगह जाना है साइटोप्लाज्म में, एक तो उसकी ज़रूरत पड़ेगी।
दूसरी ज़रूरत पड़ेगी कि एक मोटर प्रोटीन होना चाहिए। एक मोटर प्रोटीन होगी जो उस वेसिकल को या ऑर्गेनेल को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करेगी, और वो मोटर प्रोटीन जो है एनर्जी ड्रिवन फंक्शन करता है, एटीपी से एनर्जी डिराइव करता है और अपना वो फंक्शन करता है। और जो थर्ड चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, तीसरी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, एक कनेक्टिंग मॉलिक्यूल की ज़रूरत पड़ती है। कनेक्टिंग मॉलिक्यूल्स का होना बहुत ज़रूरी है जो वेसिकल को या ऑर्गेनेल को जिसको ट्रांसपोर्ट होना है उसको, उस वेसिकल को और मोटर प्रोटीन को कनेक्ट कर दे। तो ये तीन चीज़ें हो गई। एंड फोर्थ थिंग जिसकी और रिक्वायरमेंट होती है वो है साइटोस्केलेटन का माइक्रोट्यूब्यूल होना चाहिए, जिस पर वो ट्रेन की तरह से, वो रेल के तरह से इस्तेमाल करेगा, यूज़ करेगा इस माइक्रोट्यूब्यूल को। वो सारी चीज़ें जो हैं मिलके वो रेल की तरह से इस्तेमाल करेंगी और जिसके ऊपर ये मूव करेंगी। ये वेसिकल है लोडेड विथ कार्गो, बहुत सारे मटेरियल इसके अंदर, वेसिकल के अंदर इनक्लोज हैं, जिन्हें सेल में एक जगह से दूसरी जगह को जाना है विद इन द सेल। तो इसके लिए वो वेसिकल जो है loaded with cargo of materials, और ये है कनेक्टर मॉलिक्यूल। ये मॉलिक्यूल जो है वो वेसिकल के मेम्ब्रेन में एम्बेडेड होता है। इस वेसिकल के मेम्ब्रेन में एक कनेक्टिंग मॉलिक्यूल एम्बेडेड होगा और ये अपने तरह का, ये जो कनेक्टिंग मॉलिक्यूल है ये अपने तरह की के तरह के मोटर को, अ, सर्च करेगा, उससे कनेक्ट होगा। तो ये कनेक्टर मॉलिक्यूल मोटर प्रोटीन से कनेक्ट करेगा। यहाँ पर हमने जो शो किया है एक डाइनिन मोटर है, ये मोटर प्रोटीन है, और ये डा-, ये जो कनेक्टर मॉलिक्यूल है उसको कह रहे हैं डायनेक्टिन कॉम्प्लेक्स। ये कॉम्प्लेक्स है प्रोटीन्स का, तो ये डायनेक्टिन कॉम्प्लेक्स है और ये डायनेक्टिन कॉम्प्लेक्स जो है डायनिन मोटर से एसोसिएटेड है, जुड़ा हुआ है, और वो माइक्रोट्यूब्यूल के ऊपर vesicle loaded with cargo that can be used as rail as the train moves on a rail. जैसे एक ट्रेन रेल के ऊपर मूव करती है, पटरी के ऊपर मूव करती है, उसी तरह से ये वेसिकल जो कार्गो को समेटे हुए है उस इस पर माइक्रोट्यूब्यूल के ऊपर मूव करेगी एक जगह से दूसरी जगह।
तो vesicles can be transported along microtubules using motor proteins. ये motor proteins है जिसका नाम है डायनेक्टिन, sorry dynein, dynein that use ATP to generate force. ATP से वो एनर्जी पाएगी और तब मटेरियल्स को मूव कराएगी। The vesicles are attached to the motor proteins. ये मोटर प्रोटीन है, उससे अटैच हो जाएगी बाई ए कनेक्टर मॉलिक्यूल। ये डायनेक्टिन कॉम्प्लेक्स है, ये डायनिन मोटर प्रोटीन है, तो उससे कनेक्ट होने वाला जो, अ, कनेक्ट, कनेक्टिंग मॉलिक्यूल है उसका जो नाम है वो डायनेक्टिन कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स ऑफ सेवरल प्रोटीन्स। और ये जो डायनेक्टिन कॉम्प्लेक्स है वो अपने तरह की मोटर प्रोटीन को सर्च करेगा। ऐसा नहीं कि हर कनेक्टिंग मॉलिक्यूल्स किसी भी तरह के मोटर प्रोटीन से एसोसिएट हो जाए, नहीं, इनकी स्पेसिफिसिटी है, स्पेसिफिसिटी है और वो उसकी विशेषता के हिसाब से ही अपने मोटर प्रोटीन के साथ ये एसोसिएट होते हैं। यहाँ पर हमने एक नर्व सेल बना दिया है, नर्व सेल जो कि थोड़ा लंबाई में इसके एक्सॉन्स होते हैं। ये नर्व सेल की मेन बॉडी है जिसको हम कह रहे हैं सेल बॉडी है। ये न्यूक्लियस है, ये डेंड्राइट्स हैं और ये इसका एक एक्सॉन शो कर दिया गया और ये एक्सॉन टर्मिनल है। तो इसमें हम आपको दो तरह के, अ, two sets of protein motors को शो कर रहे हैं। One set of protein motor proteins, they carry materials from cell body to the axon terminal. इस एक्सॉन में जो माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं वो यूनिडायरेक्शनल अरेंज्ड हैं। They all are arranged in the same direction, starting from cell body up to the axon end. और इसमें जो है वन टू हंड्रेड्स माइक्रोट्यूब्यूल, एक से लगा के सैकड़ों माइक्रोट्यूब्यूल्स इसमें अटैच्ड हैं एक्सॉन के अंदर। The microtubules serve as tracks, ये जो है ट्रैक का काम करेगा for transport of materials synthesized in the cell body. जो सेल बॉडी में मटेरियल सिंथेसाइज होगा उसके लिए ये ट्रैक का काम करेगा, हाईवे का काम करेगा, रोड का काम करेगा, जिस पर वो वेसिकल्स के अंदर इनक्लोज होके चीज़ें, अ, ट्रांसपोर्ट होगी एक जगह से दूसरी जगह। अ, Synthesize in the cell body but required at the axon terminal. Axon terminal की उसकी आवश्यकता, बहुत सारी प्रोटीन्स जाएंगी और एक्सॉन टर्मिनल्स पर उसकी आवश्यकता होती है। तो एक जो है आउटवर्ड ट्रांसपोर्ट हो गया, सेल मेन सेल बॉडी से पेरीफेरी की तरफ जा रहा है, जहाँ से माइक्रोट्यूब्यूल का फॉर्मेशन स्टार्ट होता है वो माइनस पॉइंट बनता है, और जहाँ पर माइक्रोट्यूब्यूल एंड कर जाता है वो प्लस पॉइंट बनता है। तो माइक्रोट्यूब्यूल का फॉर्मेशन सेल बॉडी से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि Centrioles न्यूक्लियस के पास पाए जाते हैं और Centrioles जो हैं माइक्रोट्यूब्यूल ऑर्गेनाइजिंग सेंटर्स हैं सेल के, तो माइक्रोट्यूब्यूल का फॉर्मेशन यहाँ से स्टार्ट होगा। ये माइनस माइनस देखिए बना दिया हमने, और ये माइक्रोट्यूब्यूल्स इधर एंड कर जाएंगे। तो जहाँ से माइक्रोट्यूब्यूल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो रहा है वो माइनस पॉइंट बन रहा है, और जहाँ पर एंड कर रहा है वो प्लस पॉइंट बन रहा है। तो कुछ मटेरियल्स जो सेल बॉडी में मेन सेल में सिंथेसाइज्ड हो रहे हैं वो देखिए ये रेड कलर से शो किया गया, ये अपनी ट्रांसपोर्ट जर्नी इधर की तरफ कर रहा है, एक्सॉन टर्मिनल की तरफ कर रहा है। <clears throat> और दूसरा सेट ऑफ मोटर है, प्रोटीन्स है, second set of motor proteins जो एक्सॉन टर्मिनल से सेल बॉडी की तरफ आ रहा है, ये मेन सेल बॉडी है, मेन सेल है, इसकी तरफ आ रहा है। इसको देखिए इस ब्लैक कलर से लेबल कर दिया गया है, शो किया गया है, ये इनवर्ड ट्रांसपोर्ट है। तो जो आउटवर्ड ट्रांसपोर्ट है वो काइनेसिन motor proteins के द्वारा होता है, और जो इनवर्ड ट्रांसपोर्ट है सेल के अंदर की तरफ जो चीज़ें आएंगी वो डायनिन motor proteins के द्वारा होगा। तो यहाँ एक्सॉन्स के पर कुछ चीज़ें इंजेस्ट होती हैं, इंजेस्ट करेगा सेल, ये भी तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, और कुछ चीज़ों को इंजेस्ट करेगा या कुछ प्रोटीन्स का यहाँ पर ब्रेकडाउन होगा। तो वो जो प्रोटीन के ब्रेकडाउन प्रोडक्ट्स होंगे उसको वो इनवर्ड ट्रांसपोर्ट के द्वारा सेल के बॉडी में ले आएगा। तो ये दो सेट प्रोटीन्स पाए गए, दो set, two sets of motor proteins, one set for outward transport and the other set of proteins for inward transport. तो हम, हम लोगों ने आज, अ, centrosome as microtubule organizing centers, And molecular motors through which materials are transported inside the cell. Intracellular transport में जो मोटर्स यूज़ होते हैं उनके बारे में पढ़ा और ये देखा कि कैसे मटेरियल्स जो सेल के अंदर सिंथेसाइज होते हैं वो सेंटर से अंदर से सेल की पेरीफेरी की तरफ जाते हैं और कैसे पेरीफेरी से जो मटेरियल्स हैं वो कैसे सेल के सेंटर की तरफ आते हैं। तो ये दो चीज़ों को आज हम लोगों ने डिस्कस किया। Thank you.